नमस्कार विद्यार्थियों, गत व्याख्यान में हमने अरस्तु के दासता संबंधी सिद्धांत में दासता का अर्थ, उसकी उपयोगिता और समाज के लिए उसके औचित्य के स्वरूप के बारे में चर्चा की थी। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज के व्याख्यान में मैं आप लोगों को दासता के प्रकार जो कि अरस्तु ने बताए हैं उसकी चर्चा करूंगी। अरस्तु ने ये कहा कि दासता दो प्रकार की होती है। उससे पहले जैसे हमने चर्चा की थी, अरस्तु ने दास प्रथा को स्वाभाविक बताया और ये कहा कि दास प्रथा दास और स्वामी इन दोनों के लिए उपयोगी है और उसके औचित्य को ठहराते हुए भी अरस्तु ने ये बताया कि किस तरह से समाज के लिए उपयोगी है दास प्रथा। दास यदि होंगे तो स्वामी पर्याप्त अपने समय का सदुपयोग कर पाएगा और वो समाज हित के लिए, समाज के कल्याण के लिए कार्य करेगा, राजनीतिक कार्यों में भाग लेगा और ऐसे ही समाज सुधार के महत्वपूर्ण कार्य वो कर पाएगा यदि उसके पास में दास होंगे, क्योंकि बाकी का कार्य दास कर लेंगे। और दास जो बुद्धिहीन होते हैं, गुणहीन होते हैं, वो यदि परिवार में रहेंगे तो उनमें गुणों का विकास होगा और वो नैतिक चरित्र का विकास भी उनका होगा और इसी के साथ साथ वे आत्मसंयम को भी समझेंगे और एक नया जीवन जो उनके लिए अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि जिस तरह से एक बच्चा होता है उसके लिए संरक्षण की आवश्यकता होती है, संरक्षक होना ज़रूरी होता है, संरक्षक की देखरेख में ही वो बढ़ता है, पलता है, बड़ा होता है। इसी तरह से दास प्रथा में भी दास अपने स्वामी की देखरेख में ही पलते हैं और ये अत्यंत आवश्यक है। तो इसी के संदर्भ में उन्होंने ये कहा कि दासता दो प्रकार की होती है, एक तो स्वाभाविक दासता और दूसरी होती है वैधानिक दासता। कुछ व्यक्ति जो जन्म से ही मंद बुद्धि, अकुशल व अयोग्य होते हैं, वे स्वाभाविक दास होते हैं।
अरस्तु के शब्दों में कुछ मनुष्य स्वभाव से ही दास होते हैं। इसके अतिरिक्त युद्ध में किसी अन्य राज्य को पराजित कर लाए हुए बंदी को भी दास बनाए जा सकते हैं। इस प्रकार की दासता वैधानिक दासता कहलाती है। परंतु यूनान निवासी युद्ध में पराजित हो जाने के पश्चात भी दास नहीं बनाए जा सकते थे, क्योंकि प्रकृति की ओर से दासत्व के लिए नहीं, यूनानी जाति के लोग स्वामित्व के लिए बनाए गए हैं, ऐसा अरस्तु का मानना था। तो अरस्तु द्वारा प्रतिपादित वैधानिक दासता का सारांश भी यही निकलता है कि अरस्तु को यह किसी भी प्रकार से स्वीकार नहीं था कि दासता का अभिशाप किसी भी कारण से यूनानियों को भी सहना पड़ा। किंतु जहाँ तक बर्बर जातियों का प्रश्न है, वैधानिक दासता उसे सर्वथा उचित एवं न्याय संगत प्रतीत होती है। अरस्तु ये स्पष्ट रूप से घोषणा करते हैं कि यूनानी सदैव सर्वत्र प्रकृति से ही स्वतंत्र होते हैं। तो यहाँ इस बात की काफ़ी आलोचना हुई, अरस्तु के विचारों की आलोचना हुई, क्योंकि अरस्तु ने यह कहा कि यूनानी जाति के लोगों को कभी भी दास नहीं बनाया जा सकता, वे स्वयं एक यूनानी जाति के थे। लेकिन फिर भी उन्होंने दास प्रथा को लेकर कुछ मानवीय व्यवस्थाएँ भी की हैं। अरस्तु ने दास प्रथा के सिद्धांत को न्यायोचित ठहराते हुए भी उस पर कुछ मानवोचित परिसीमाएँ लगाई। जैसे रॉस ने ये कहा कि ये व्यवस्थाएँ दास प्रथा से होने वाले अन्यायों और बुराइयों को कुछ अंशों तक रोकने के लिए महत्वपूर्ण हैं। कुछ व्यवस्थाएँ जो अरस्तु करते हैं दास प्रथा को लेकर, तो अरस्तु ने दास प्रथा को लेकर कुछ मानवीय व्यवस्थाएँ भी की हैं, जिनमें महत्वपूर्ण कुछ इस तरह से हैं। जैसे उन्होंने ये कहा कि दासता प्राकृतिक है, न कि वंश परंपरा पर आधारित। दास की संतान गुणवान और स्वामी की संतान निकम्मी हो सकती है, अतः जो व्यक्ति दास होते हुए भी योग्य और बुद्धिमान है उनको मुक्त कर देना चाहिए। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि स्वामी को दास के प्रति किसी प्रकार का अत्याचार या क्रूर व्यवहार करने का अधिकार नहीं है। उसे दास को अपने शरीर का अंग समझना चाहिए और उस अपने अंग के समान ही उसके साथ व्यवहार करना चाहिए। स्वामी को अपने दासों को यह वचन देना चाहिए कि यदि वे अच्छा कार्य करेंगे तो वह उनको मुक्त कर देगा, और ऐसा करने से एक प्रोत्साहन भी मिलेगा और दास अच्छे से अच्छे कार्य कर पाएँगे, तो स्वामी के लिए और परिवार के लिए अत्यंत लाभदायक होंगे।
इसके साथ साथ अरस्तु ने ये भी कहा कि स्वामी को अपने दासों से केवल वही कार्य करवाने चाहिए जिनको करने की उनके, उनमें क्षमता हो। यानी प्रत्येक दास की क्षमता का ध्यान में प्रत्येक स्वामी को रखना चाहिए और उस क्षमता के आधार पर ही उन्हें कार्य सौंपे जाने चाहिए और उसी के आधार पर उनसे कार्य करवाए जाएँ। स्वामी का यह भी कर्तव्य है कि दास की भौतिक और शारीरिक सुविधाओं का भी वो ध्यान रखे कि वो किस तरह से उनको खान पान या क्या उनका रहन सहन कैसा होना चाहिए, उनकी आवश्यकताएँ क्या है, इन सब की व्यवस्थाएँ एक स्वामी को करनी चाहिए। अरस्तु दासों की संख्या बढ़ाने के पक्ष में नहीं है, वह उनकी संख्या आवश्यकता अनुसार ही रखना चाहता है कि जितनी एक स्वामी को आवश्यकता है उतनी ही संख्या में दास रखे जाने चाहिए। अनावश्यक रूप से दासों की संख्या की भीड़ किसी भी स्वामी को या किसी भी परिवार में नहीं होनी चाहिए। जितना अवकाश की आवश्यकता एक स्वामी को होती है उसी के अनुसार वो दास भी रखे। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि स्वामी को चाहिए कि अपनी मृत्यु के समय अपने दासों को दासता से मुक्त कर दे। तो जब स्वामी की मृत्यु हो रही हो तो उस समय वो अपने जितने भी दास हैं उनको दासता से मुक्त करने का वचन दे और उनको मुक्त कर दे। इसी के साथ साथ अरस्तु ये मानते हैं कि समस्त दासों को अपने सम्मुख स्वतंत्रता का अंतिम ध्येय रखना चाहिए। इसका तात्पर्य यह है कि क्योंकि अरस्तु स्वयं ये कहते हैं, जब एक परिवार में दास रहता है और वो दास धीरे धीरे यदि उसमें गुणों का विकास होता है तो उसे मुक्त किया जा सकता है दासता से। तो प्रत्येक दास को ये प्रयास करना चाहिए कि वो अच्छे से रहे और उनमें बहुत कुछ सीखने की क्षमता उत्पन्न हो जाए और वो गुणवान हो जाए, अपने स्वामी का अनुसरण करे, ताकि वो प्रत्येक दास ये सोचे कि मैं स्वतंत्र हो सकता हूँ और ये उसके मन में बात होनी चाहिए और उसी को लेकर उसे कार्य भी करना चाहिए। जैसे जैसे एक दास अपने बौद्धिक स्तर को ऊंचा उठाता जाएगा, वैसे वैसे ही उसका मुक्ति का मार्ग प्रशस्त हो जाएगा। जब उसका बौद्धिक स्तर स्वामी के बराबर हो जाएगा तो उसे स्वतंत्र कर दिया जाएगा। तो ये अरस्तु की धारणा बहुत ही उचित और सही जान पड़ती है कि कोई ज़रूरी नहीं है एक व्यक्ति दास है तो वो हमेशा के लिए दास रहे। यदि उसमें स्वामी की तरह गुण और बुद्धि का विकास हो जाएगा तो उसे दास प्रथा से मुक्त किया जा सकता है।
तो दास को उसकी स्थिति के अनुसार मुक्त किया जाए, ऐसी व्यवस्था अरस्तु करते हैं। और अरस्तु ने कभी ये नहीं कहा कि दास को बेचा जाए। वो दास को बेचने के पक्ष में नहीं थे और उन्होंने स्पष्ट किया कि किसी भी दास को बेचा न जाए। इसके साथ साथ उन्होंने एक बात और रखी कि कुछ आयु या उचित आयु निर्धारित कर दी जानी चाहिए स्वामी के द्वारा, और जब वो दास उस उचित आयु को प्राप्त कर लेवे तब उसे मुक्त कर दिया जाना चाहिए। वे दासों के प्रति मानवीय व्यवहार का समर्थन करने के पक्ष में रहे हैं और हमेशा अरस्तु ने कहा कि दासों के साथ अच्छा व्यवहार किया जाना चाहिए, मानवीय उचित व्यवहार किया जाना चाहिए और कभी भी उनके साथ बुरा या क्रूर व्यवहार नहीं किया जाना चाहिए। तो अरस्तु ने हालाँकि कुछ मानवीय व्यवस्थाओं की चर्चा की है, कुछ व्यवस्थाओं का समर्थन किया है, लेकिन फिर भी अरस्तु के इस दास प्रथा के सिद्धांत की काफ़ी आलोचना हुई। दास प्रथा प्राकृतिक नहीं है, आलोचक ये कहते हैं, और उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि दास प्रथा अप्राकृतिक है, क्योंकि उनका मानना था कि कुशाग्रता और बुद्धि में विभिन्नता होते हुए भी प्रत्येक व्यक्तियों में कुछ न कुछ प्राकृतिक समानताएँ होती ही है, जिसकी अवहेलना हमें नहीं की जानी चाहिए। और दास प्रथा का सिद्धांत व्यावहारिकता की कसौटी पर नहीं पूरा होता और ये पता लगाना मुश्किल है कि कब एक दास में स्वामी के गुण विद्यमान हुए हैं या स्वामी की तरह उनके गुणों का विकास हुआ है। ये सब सही नहीं है और कोई भी व्यक्ति दासत्व लेकर पैदा नहीं होता है, ऐसे आलोचक मानते हैं। इसके साथ साथ मानव समूह का विभाजन करना भी संभव नहीं है और ये बहुत ही अनुचित है। विभाजन का कोई मानदंड भी हम ये कह सकते हैं, कोई स्पष्ट मापदंड नहीं है, क्योंकि दो वर्गों में विभाजित किया जाए कि एक वर्ग दास बनने के योग्य है, दूसरा वर्ग है स्वामी बनने के योग्य है, तो ये सही नहीं जान पड़ता। इसी के साथ साथ आलोचक कहते हैं ये एक अनुदारवादी धारणा है और ये एक जातीय अहंकार का प्रतीक है, क्योंकि अरस्तु स्वयं एक यूनानी जाति के रहे हैं, इसलिए उन्होंने दास प्रथा को उचित ठहराया, क्योंकि वे स्वयं दासों को रखते थे। तो ये सिद्धांत पूर्णतः अव्यावहारिक है, न्यायसंगत भी नहीं है और लोकतंत्र के खिलाफ है। मनोवैज्ञानिक आधार पर भी इसे हम सही नहीं ठहरा सकते।
क्योंकि अरस्तु की धारणा है कि दास को अपने स्वामी के व्यक्तित्व में लीन हो जाना चाहिए, जबकि मनोविज्ञान यह सिद्ध करता है कि मानव शारीरिक समर्पण तो कर सकता है, परंतु मानसिक समर्पण नहीं कर सकता। प्रत्येक व्यक्ति की चाहे वह दास ही हो, मनुष्य होने के नाते अपनी इच्छाएँ, भावनाएँ और अनुभूतियाँ होती हैं जिन्हें वह त्याग नहीं सकता। तो इस तरह से यह एक अवैज्ञानिक सिद्धांत है, क्योंकि आलोचक ये कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति स्वतंत्र है और उन्हें समानता का अधिकार भी होना चाहिए। अरस्तु ने जिस व्यवस्था का समर्थन किया है वो मानवीय या हम यूँ कहें कि लोकतंत्र के खिलाफ है, स्वतंत्रता के खिलाफ है। और अवकाश की जहाँ तक बात है, अरस्तु करते हैं कि अवकाश होना चाहिए और उसके आधार पर ही कुछ लोग हैं वो अपने समाज का कल्याण कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ एक वर्ग है उनको या उनके प्रति हम अन्याय करें। तो न्यायोचित अवकाश की बात जब तक की है वो अलग है। इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि दूसरा जो अंग है वो सुविधा से वंचित हो जाए। और समाज का कल्याण करने के लिए बहुत सारे और भी साधन होते हैं। मनुष्यों को एक उपकरण के रूप में देखना नितांत ही गलत है। तो इस तरह से अरस्तु का जो दास प्रथा का सिद्धांत है वो उसकी काफ़ी आलोचनाएँ भी हुई हैं और वो समीचीन या उचित नहीं जान पड़ता। धन्यवाद।